हेलो बच्चों, नमस्कार। PUBLIC CARRIER YouTube channel की तरफ से मैं विनोद एक बार फिर से आप लोगों का मोस्ट welcome करता हूं। GK से एक और महत्वपूर्ण वीडियो टॉपिक रहेगा प्रमुख देशों के भौगोलिक उपनाम, यानी कौन सा देश किसके लिए फेमस है, यूरोप का रोगी किसे कहा जाता है, ठीक है ना, कौन हाथियों के लिए फेमस है। तो इस प्रकार GK से ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक आपके लिए लेकर आया गया है। तो आप लोगों को वीडियो को फुल वॉच करना है, अंत तक देखना है। अगर इस टॉपिक से कभी परीक्षा में क्वेश्चन आया तो इस वीडियो से बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है, अंत तक देखना है। और यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना है। सबसे पहला सवाल है, विश्व का चीनी भंडार या चीनी का प्याला किसे कहा जाता है? यूएसए, भारत, ब्राजील या क्यूबा। तो विश्व का चीनी का भंडार या चीनी का जो प्याला है, चीनी का जो कटोरा है, वो क्यूबा को कहा जाता है। ऑप्शन इस प्रकार से डी राइट हो जाएगा। दूसरा सवाल करते हैं, किस देश को यूरोप का रोगी या यूरोप का मरीज कहा जाता है? ये भी क्वेश्चन अपने आप में इम्पोर्टेंट है, आया हुआ है। तो यूरोप का रोगी या मरीज जो कहा जाता है दोस्त, वो कहा जाता है तुर्की देश को, याद रखना, ठीक है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, किस देश को एंटीलीज का मोती कहा जाता है? एंटीलीज का मोती किसे कहा जाता है? तो याद रखिएगा ये भी क्यूबा को ही कहा जाता है। ऑप्शन यहाँ आपका बी बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित देशों में से किस देश को झीलों की वाटिका कहा जाता है? जहाँ पे सबसे ज़्यादा झील है, है ना, झीलों का देश किसे कहा जाता है? तो वो फिनलैंड को कहा जाता है। ऑप्शन यहाँ ए राइट है। आगे बढ़ते हैं, किस देश को उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है? उगते हुए सूर्य का देश कहा जाता है, सूर्योदय का देश कहा जाता है, तो वो जापान को कहा जाता है। डूबते हुए सूर्य का देश ब्रिटेन को कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, किस देश को सांपों का देश कहा जाता है? सांप का मतलब समझ रहे हो, नाग वाली कंडीशन, ठीक है ना। तो ब्राजील, ब्राजील वो कंट्री है जिसको सांपों का देश कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल करेंगे, कंगारुओं का देश के नाम से किसे अभिहित किया जाता है, बुलाया जाता है? तो कंगारुओं का देश बोला जाता है ऑस्ट्रेलिया को। विकल्प बी दोस्त राइट हो जाएगा।
आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से किसको लिटिल वेनिस के उपनाम से जानते हैं? लिटिल वेनिस के उपनाम से वेनेजुला देश को जाना जाता है। ऑप्शन इस प्रकार से सी राइट हो जाएगा। अगला सवाल करते हैं, यूरोप का अखाड़ा किसे कहा जाता है? यूरोप का मरीज तो तुर्की था, लेकिन यूरोप का अखाड़ा, ये क्वेश्चन भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है। बेल्जियम को यूरोप का अखाड़ा कहा जाता है दोस्त। चलिए सवाल नंबर दस करते हैं, निम्नलिखित में से किसे यूरोप का खेल का मैदान कहा जाता है? यूरोप का खेल का मैदान इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। स्विट्जरलैंड को यूरोप के खेल के मैदान के नाम से जाना जाता है। अगला सवाल कर लेते हैं, चावल का देश किसे कहा जाता है? एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आ गया। तो चावल का देश दोस्त कहा जाता है थाईलैंड को, जिसकी राजधानी बैंकॉक है, याद रखना ये चीज़। चलिए, भारत का छत्तीसगढ़ चावल का कटोरा कह, कहलाता है। विश्व के किस देश को नील नदी का वरदान या उपहार कहा जाता है? तो नील नदी का उपहार या वरदान मिस्र कंट्री को कहा जाता है, ठीक है ना। अगले सवाल की तरफ आ जाइए, कौन सा देश पवन चक्कियों की भूमि के नाम से फेमस है? एक एक क्वेश्चन सेलेक्टेड है, पवन चक्कियों की भूमि के नाम से जानते हैं नीदरलैंड को, जिसकी राजधानी एम्स्टर्डम है। बी विकल्प राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, श्वेत रूसी गणतंत्र के नाम से भी जाना जाता है किसको? किसको जाना जाता है? श्वेत यानी सफेद रूसी गणतंत्र के नाम से किसे जाना जाता है? बेलारूस को, है ना। इसी में आ रहा है ना रूस, तो इससे याद रखिएगा श्वेत रूसी गणतंत्र के नाम से बेलारूस को जानते हैं। आगे, कौन सा देश हजार पहाड़ियों का देश कहलाता है? हजार पहाड़ियों का देश कौन सा है? वो है भैया अफगानिस्तान, जिसे हजार पहाड़ियों के देश के नाम से भी जाना जाता है। आगे बढ़िए, कौन सा देश अर्धरात्रि के सूर्य का देश कहा जाता है या मध्य रात्रि के सूर्य का देश किसे कहा जाता है? तो याद रखना नॉर्वे को कहा जाता है अर्धरात्रि सूर्य का देश। नॉर्वे की राजधानी आप लोग बता दीजिए कमेंट करके कहाँ पे है। निम्नलिखित में से किस देश को डूबते हुए सूर्य का देश, उगते हुए सूर्य का देश जापान, लेकिन डूबते हुए सूर्य का देश मैंने वही बता दिया था ब्रिटेन को कहा जाता है। तो इस प्रकार से ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अठारह अठारह नंबर क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से किसे दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है? एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, तो दक्षिण का जो ब्रिटेन कहा जाता है दोस्तों वो न्यूजीलैंड को कहा जाता है। विकल्प यहाँ पे बी राइट हो जाएगा। अगला सवाल करिए, निम्नलिखित में से किसे अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है? किस देश को अग्निद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो आइसलैंड को याद रखना, ठीक है ना, आइसलैंड।
चलिए अगले सवाल पे आ जाइए। निम्नलिखित में से किसे पश्चिम एशिया का स्विट्जरलैंड कहा जाता है? तो पश्चिम एशिया का स्विट्जरलैंड कहा जाता है दोस्त लेबनान को। विकल्प बी बिल्कुल राइट हो जाएगा। अगले सवाल पे आ जाइए। मरकत द्वीप के नाम से किसे जाना जाता है? मरकत द्वीप के नाम से फेमस है आयरलैंड, जिसे मरकत द्वीप कहा जाता है। अगले सवाल पे आ जाइए। निम्नलिखित में से किसे केकों का देश कहा जाता है? केको है ना, केकों का जो देश कहा जाता है वो किसको कहा जाता है? तो याद रखना स्कॉटलैंड को केकों का देश कहा जाता है भाई। आगे बढ़ते हैं, मैप लीफ का देश के नाम से कौन फेमस है? तो मैप लीफ के देश के नाम से फेमस है दोस्त कनाडा, ठीक है ना, याद रखना। एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन फंस ही जाएगा यहाँ से। कौन सा देश विश्व का कहवा पत्तन के नाम से फेमस है? या कहवा पात्र है ना के नाम से फेमस है? ब्राजील का साओ पोलो फेमस है, विश्व का कहवा पत्तन कहा जाता है ब्राजील के साओ पोलो को। आगे बढ़िए, येलो पेरिल के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? येलो पेरिल के नाम से जाना जाता है चाइना, ऑप्शन यहाँ सी राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, सूर्य उदय के देश के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो सूर्य उदय का देश कहा जाता है जापान को, जिसकी राजधानी टोक्यो, मुद्रा येन है। आगे बढ़िए, प्रातःकालीन शांति की भूमि किसे कहा जाता है? यानी सुबह के समय, तो प्रातःकालीन शांति की जो भूमि कहा जाता है दोस्त वो कोरिया को कहा जाता है, याद रखना। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। जिन देशों को सामान्यतः बाल्टिक देश कहा जाता है उनके समूह में कौन सा देश शामिल है? यानी बाल्टिक देश किन देशों को कहा जाता है? तो इसमें एस्टोनिया है या लातविया है और लिथुआनिया है। तो यहाँ 28 के लिए बी विकल्प राइट हो जाएगा। अगला सवाल करते हैं, निम्न में से कौन सा समूह हार देशों का क्षेत्र कहलाता है? हार देशों का क्षेत्र है ना, कौन सा समूह है जो हार देशों के क्षेत्र में आता है? तो उसमें भारत आता है, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, मालदीव और श्रीलंका, याद रखो, ठीक है ना। तो ऑप्शन यहाँ ए राइट हो जाएगा। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सा देश कृषि की प्रधानता है ना तथा हिमालय की भांति आल्प्स पर्वत की उपस्थिति के कारण यूरोप का भारत किस देश को कहते हैं? तो याद रखना यूरोप का जो भारत कहा जाता है वो एक ऑप्शन यहाँ नीचे है इटली। इटली को यूरोप का भारत कहा जाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आ चुका है एग्जाम में। आगे आइए, निम्नलिखित में से किसे पूर्व का मोती कहा जाता है? ठीक ना, तो सही आंसर जाएगा पूर्व का मोती श्रीलंका को कहा जाता है, जिसकी राजधानी श्री जयवर्धनेपुरम है।
आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से कौन सा देश चरागाहों का स्वर्ग कहा जाता है? चरागाहों की भूमि के नाम से फेमस है, कौन सा है? तो वो देश है न्यूजीलैंड, है ना। ऑप्शन यहाँ आपका सही है सी। आगे बढ़िए अगले सवाल पे, किस देश को सफ़ेद हाथियों की भूमि के नाम से जाना जाता है? सफ़ेद हाथियों की भूमि के नाम से फेमस है थाईलैंड, विकल्प बी राइट है। आगे बढ़ते अगले सवाल पे, हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल किए जाने वाले देश कौन से हैं? तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल किए गए देश हैं, एक तो इथोपिया है, सोमालिया है और एक है जिबूती। ये हॉर्न ऑफ अफ्रीका में शामिल हैं इथोपिया, सोमालिया, जिबूती। आगे बढ़िए, निम्नलिखित में से किसे मगरीब के नाम से जाना जाता है? मगरीब के नाम से कौन फेमस है? तो भाई कौन कौन से देश? तो मोरक्को है, अल्जीरिया है और ट्यूनीशिया है। ये मगरीब के नाम से जाने जाते हैं देश। आगे बढ़ते हैं, सेकंड न्यू फाउंडलैंड के नाम से कौन जान, कौन सा देश जाना जाता है? सेकंड न्यू फाउंडलैंड के नाम से जापान कंट्री को जाना जाता है, विकल्प ए राइट है। आगे बढ़ते हैं, यूरोप का भारत के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? यूरोप का भारत तो ऑलरेडी आ चुका है इटली को, इटली की राजधानी रोम है, मुद्रा लीरा है। आगे बढ़िए, संगमरमर की भूमि के नाम से कौन सा देश फेमस है? संगमरमर की भूमि के नाम से जो देश फेमस है वो है इटली, याद रखना, ठीक है। अगला सवाल करते हैं, सवाल नंबर उनचालीस, कौन सा देश प्यासी भूमि का देश कहलाता है? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो प्यासी भूमि का देश, देखिए ऑस्ट्रेलिया सबसे ज़्यादा प्यासी रहती है जीतने की, तो ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश कहा जाता है। अगला है, फियोर्ड तटों का देश किसे कहा जाता है? फियोर्ड तटों का जो देश कहा जाता है दोस्तों वो कहा जाता है नॉर्वे को, है ना। याद रखना नॉर्वे की राजधानी ओस्लो हो जाएगी, विकल्प बी राइट है। आगे निम्न में से कौन सा देश यूरोपीय निम्न देशों में शामिल नहीं है? तो यूरोपीय निम्न देश यानी निचले स्तर वाले देशों में शामिल नहीं है, तो वो है नीदरलैंड भी है, लग्जमबर्ग भी, बेल्जियम भी, यानी स्विट्जरलैंड, सॉरी स्वीडन नहीं है, स्वीडन। अगला, अफ्रीका का एक सींग यानी हॉर्न ऑफ अफ्रीका में किसे शामिल नहीं किया जाता? तो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में किसे शामिल नहीं किया जाता? इथोपिया है, इरिट्रिया है, सोमालिया है। ये जो सूडान है ना, दक्षिणी सूडान जिसकी राजधानी खार्तूम है, इसे शामिल नहीं किया जाता किसमें? हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। आगे दस लाख हाथियों की भूमि के नाम से कौन सा देश फेमस है? तो दस लाख हाथियों की भूमि के नाम से फेमस है लाओस, है ना। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपका सही हो जाएगा दस लाख, तो वो हो जाएगा ऑप्शन ए राइट। आगे बढ़ते, पवित्र भूमि यानी होली लैंड के नाम से कौन सा कंट्री जाना जाता है, कौन फेमस है, है ना? पवित्र भूमि के नाम से फिलिस्तीन फेमस है, ऑप्शन यहाँ आपका डी राइट हो जाएगा। अगले सवाल पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित है? तो कौन सा सुमेलित है जरा बताओ तो सही। तो देखिए, हरमिट किंगडम के नाम से दक्षिण कोरिया जान, जाना जाता है, संगमरमर की भूमि Italy, second Newfoundland Japan, यानी उपरोक्त सभी बिल्कुल राइट हैं।
आगे बढ़ते हैं, विश्व की हेलीपोर्ट की राजधानी के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? हेलीपोर्ट की राजधानी के नाम से कौन सा कंट्री जाना जाता है? तो याद रखना, हेलीपोर्ट की राजधानी के नाम से जाना जाता है दक्षिण कोरिया। हाँ जी, हेलीपोर्ट की राजधानी के नाम से कौन सा देश जाना जाता है? तो दक्षिण कोरिया को हेलीपोर्ट की राजधानी के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे, किस देश को वनों का देश कहा जाता है? वनों का देश कौन सा है? तो भाई याद रखना कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र है ना, कांगो प्रजातांत्रिक गणतंत्र, इसे वनों का देश कहा जाता है। आगे बढ़िए, यूरोप के किस देश को लघु यूरोप यानी छोटा यूरोप कहा जाता है? तो वह यूरोप के किस देश को, क्योंकि यूरोप एक महाद्वीप है, उसके फ्रांस देश को लघु यूरोप यानी छोटा यूरोप कहा जाता है। आगे अगला है, बेनेलक्स देशों में कौन सा एक देश सम्मिलित नहीं है? बेनेलक्स में बेल्जियम, नीदरलैंड, लग्जमबर्ग, यहाँ पे जो है ना बुल्गारिया, ये ही बेनेलक्स देशों में शामिल नहीं है। आगे आते चढ़ते हुए सूर्य का देश किसे कहा जाता है? चढ़ते हुए है ना, डूबते हुए का ब्रिटेन, चढ़ते हुए का जापान, यानी सूर्योदय का देश। किस देश को झीलों का देश कहा जाता है? तो झीलों का देश फिनलैंड को कहा जाता है। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। अगले सवाल पे आ जाइए, तड़ित झंझावतों का देश किसे कहा जाता है? जहाँ सबसे ज़्यादा तूफान वगैरह जो आते हैं, तो तड़ित झंझाओं का जो देश कहा जाता है वो भूटान को कहा जाता है, जिसकी राजधानी थिम्पू है, याद रखो। आगे स्वर्णिम पैगोड़ों का देश के नाम से कौन सा फेमस है? तो याद रखना स्वर्णिम पैगोड़ों के देश के नाम से म्यांमार फेमस है। ए विकल्प इस प्रकार से आप लोग राइट कर सकते हैं। चलिए, एशिया का प्रवेश द्वार किससे कहा जाता है? एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो एशिया का प्रवेश द्वार कहा जाता है तुर्की को। ऑप्शन यहाँ आपका सी राइट है। और लास्ट सवाल इस वीडियो का, किस देश को दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का प्रवेश द्वार कहा जाता है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप का प्रवेश द्वार वेनेजुला को कहा जाता है। तो बी विकल्प बिल्कुल राइट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका जो टॉपिक है प्रमुख देशों के भौगोलिक उपनाम, ये कवर हो गया है ना। पचपन सवाल कराए हैं। आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने अपने दोस्तों के पास में शेयर कर दीजिएगा। Thank you, bye bye, जय हिंद।